Welcome back to my channel SolutionsForYou. Hope you are doing well. आज की वीडियो जॉब के रिलेटेड वीडियो रहने वाली है, जहां पे हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि sp pratap college srinagar की तरफ से मोर देन 50 डिपार्टमेंट्स में टीचिंग असिस्टेंट की जॉब्स, लेक्चरर की जॉब्स, लाइब्रेरियन की जॉब्स, इसके अलावा भी बहुत सारी जॉब्स निकली है। अगर आप जम्मू एंड कश्मीर से बिलोंग करते हो, आप इन जॉब्स के लिए एलिजिबल हो। वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे कि आपने कैसे इस जॉब के लिए अप्लाई करना है, स्टार्टिंग एंड एंड डेट क्या रहने वाला है, कितना फी आपने यहाँ पे देना है, इसके अलावा यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो क्या रहने वाला है, वो हम आपके साथ वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe our channel. करते हैं स्टार्ट आज का वीडियो। सबसे पहले आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी जाएगी, आपने उस लिंक पे क्लिक करना है। अदरवाइज आप डायरेक्ट अपनी वेबसाइट में S P college dot E D U dot in दे सकते हैं, आपको एक ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इंटरफेस ओपन होने के बाद आपने डायरेक्ट यहाँ पे क्लिक टू अप्लाई पे क्लिक करना है। क्लिक टू अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का एक इंटरफेस जो है वो ओपन हो जाएगा। इंटरफेस ओपन होने के बाद यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस दी गई है, आप वो गाइडलाइन जो है वो रीड आउट कर सकते हो। गाइडलाइंस रीड आउट करने के बाद आपने यहाँ पे अप्लाई नाउ पे जो है क्लिक करना है। But before showing how to apply for this post, सबसे पहले हम यहाँ की जो नोटिफिकेशन है वो डिस्कस करेंगे। नोटिफिकेशन की अगर हम बात करें, यहाँ पे जो advertisement notice for the year of 2023 निकली है। अगर आप यहाँ पे फी सबमिट करना चाहते हो, आपने यहाँ पे जो गिवन अकाउंट नंबर है उस पे यहाँ पे फी सबमिट करना है हंड्रेड रुपीज़। यहाँ पे अगर हम पोस्टर्स की बात करें, government degree college of Kashmir division, जिसमें कि यहाँ पे एक्सक्लूड कुछ कॉलेजेस किए गए हैं, आप वो आप मेंशन कर सक देख सकते हो। यहाँ पे स्टार्टिंग डेट जो इस जॉब के लिए थर्टीन्थ फेब रहने वाला है और लास्ट डेट जो इस जॉब के लिए नाइनटीन्थ फेब यहाँ पे रहने वाला है। इसके अलावा आपने यहाँ पे जो एप्लीकेशन लास्ट में डाउनलोड करनी है और उसके बाद जो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स है वो आपने ट्वेंटी वन फरवरी जो है वो आपने सबमिट करनी है। सब्जेक्ट्स की बात करें, यहाँ पे जो सब्जेक्ट्स है वो गिवन दिए गए हैं। मोर देन 57 डिपार्टमेंट्स में जो यहाँ पोस्टर्स है वो यहाँ पे निकली गई है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट्स ऑलरेडी मेंशन कर चुके हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें, अगर आपने यहाँ पे लेक्चरर पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, आपका यहाँ पे जो कैंडिडेट है उसका या तो नेट, स्लेट और पीएचडी विथ मिनिमम 55% आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन में होनी चाहिए। इसके अलावा टीचिंग असिस्टेंट की बात करें, यहाँ पे अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएट किया है आप इसके लिए एलिजिबल हो। Librarians and physical training instructor की बात करें, जिन भी कैंडिडेट्स ने यहाँ पे नेट सेट और पीएचडी जिनके पास है या जिन भी स्टूडेंट्स ने यहाँ पे post graduation in M lib और एम पी एड करा है। अदर टर्म्स कंडीशंस यहाँ पे दी गई है, जैसे ये जो पोस्ट है प्योरली टेम्पोररी बेस्ड जो है पोस्ट वो रहने वाली है। इसके अलावा फॉल्स इंफॉर्मेशन के अगर आपने फॉल्स इन्फॉर्मेशन दी है, यहाँ पे बताया गया है कि आपके लिए जो है यहाँ पे वारंट नेसेसरी लीगल एक्शन लिया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे डिटेल्स दी गई है, वो आप चेक कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए डायरेक्ट आपने यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। अप्लाई नाउ पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपने यहाँ पे किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। उसके बाद आपने यहाँ पे सिलेक्ट सब्जेक्ट करना है, किस सब्जेक्ट में आपने यहाँ पे पोस्ट देना है। उसके बाद यहाँ पे नेम जो है वो आपने यहाँ पे देना है, फुल नेम, फादर्स नेम क्या है आपका वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। उसके बाद जो आपका डीओबी है वो आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आपने जो यहाँ पे ईयर है वो आपने सिलेक्ट करना है। ईयर सिलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ पे जो मंथ है वो सिलेक्ट करना है। मंथ सिलेक्ट करने के बाद डे सिलेक्ट करना है। उसके बाद जो आपका ईमेल एड्रेस है वो सिलेक्ट करना है। जो आपका कॉन्टैक्ट नंबर प्राइमरी है वो यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जिस भी फील्ड पे यहाँ पे स्टार है that means वो जो फील्ड है यहाँ पे मैंडेटरी आपने फिल करना है। सिलेक्ट फोटो आपने यहाँ पे फिल करना है। आपके फोटो का जो साइज है मिनिमम वन एम बी होना चाहिए। आपका परमानेंट एड्रेस क्या है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। डिस्ट्रिक्ट कौन सा है आपका वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। डिस्ट्रिक्ट मेंशन करने के बाद जो आपकी कैटेगरी है वो आपने यहाँ पे मेंशन करनी है। कैटेगरी मेंशन करने के बाद यहाँ पे जो ग्रेजुएशन है आपने सब्जेक्ट्स ग्रेजुएशन के बताने, आपने कौन सी सब्जेक्ट्स लिए थे, ईयर ऑफ पासिंग क्या रहा है ग्रेजुएशन का वो आपने मेंशन करना है। यूनिवर्सिटी का नाम क्या है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं वो आपने यहाँ पे मेंशन करने हैं और आपने कितने मार्क्स ऑब्टेन किए हैं वो आपने यहाँ पे मेंशन करने हैं। मार्क्स ऑब्टेन करने के बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो परसेंटेज है वो शो होगी। सेम आपने यहाँ पे जो पोस्ट ग्रेजुएशन है वो यहाँ पे डिग्री देनी है। ईयर ऑफ पासिंग क्या रहा है वो आपने यहाँ पे मेंशन करना है। कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने करा है वो मेंशन करना है। मैक्सिमम मार्क्स क्या रहे हैं वो आपने यहाँ पे मेंशन करने है और मार्क्स ऑब्टेन कितने आपने करे हैं वो आपने यहाँ पे मेंशन करनी है। उसके बाद अगर आपने कोई भी नेट, सेट, स्लेट, एम फिल किया है वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। उसके बाद अगर आपने कोई भी अवार्ड जैसे नेशनल लेवल अवार्ड, स्टेट और यूटी लेवल का अवार्ड है वो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। उसके बाद अगर आपकी जो पेपर पब्लिकेशन है वो हुई है आपने यहाँ पे ऐड पे क्लिक करना है, एंटर पेपर नेम बताना है कि जर्नल में आपने किया है, लिंक ऑफ पेपर जो है वो आपने यहाँ पे बतानी है। अगर आपका मोर देन वन पेपर है तब आप यहाँ पे ऐड मोर पे क्लिक कर सकते हो, अदरवाइज आप यहाँ पे डिलीट कर सकते हो। उसके बाद अगर आपकी कोई भी टीचिंग और पोस्ट डॉक्टरल एक्सपीरियंस रही है वो आप यहाँ पे ऐड करने के बाद इंस्टीट्यूट नेम, डेट मेंशन कर सकते हो। अगर मोर देन वन रही है आप यहाँ पे ऐड पे क्लिक कर सकते हो। लास्ट में आपने यहाँ पे I do hereby declare पे क्लिक करना है, I am not a robot पे क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे सबमिट पे जो है क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद आपको मैसेज आएगी are you sure you want to submit, आपने यस करना है और उसके बाद आपको इस तरीके की मैसेज जो है सक्सेस की आपने यहाँ पे ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऐसा फॉर्म जो है वो ओपन हो जाएगा। आपने यहाँ पे जो फी के रिलेटेड है फी आपने सबमिट करना है। आपने ये जो पीडीएफ है यहाँ पे प्रिंट करनी है। प्रिंट करने के बाद आपने जो नियरेस्ट आपका बैंक है वहां से आपने ये वहां पे सबमिट हंड्रेड रुपीज करना है। सबमिट नाउ पे क्लिक करने के बाद जो आपको बैंक रिसिप्ट आपको थ्री कॉपीज़ देगी। वन कॉपी जो है वो आपने बैंक को देनी है, वन कॉपी जो है वो आपने डिपार्टमेंट में सबमिट करनी है और वन कॉपी यहाँ पे स्टूडेंट कॉपी जो आपने अपने पास रखनी है। This is all regarding the Shri Pratap college recruitment 2023। During video अगर आपको कोई भी इशू आता है आप डायरेक्ट हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, हम आपको रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो डिपेंड करेगा आपकी क्वालिफिकेशन पे, आपके पेपर पब्लिश पे डिपेंड करेगा और आपकी जो टीचिंग एक्सपीरियंस है उस पे आपकी जो सिलेक्शन है वो यहाँ पे डिपेंड करेगी। इसके अलावा अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe our channel. Video पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करना। इसके अलावा हमारी एक टेलीग्राम चैनल भी है जहां पे हम आपको जॉब के रिलेटेड, स्कॉलरशिप के रिलेटेड, इंटर्नशिप के रिलेटेड वीडियोस लाते रहते हैं। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, वहां आप ज्वाइन कर सकते हो। थैंक्स।